Welcome to my channel smart study. Math कमज़ोर होना ये आपकी कमज़ोरी नहीं है, लेकिन math को कमज़ोर बना के रखना ये आपकी सबसे बड़ी कमज़ोरी है। तो अगर आपको math से डर लगता है तो इस video पे बने रहिए, आपका डर video के अंत तक पूरी तरह से दूर हो जाएगा। तो दूर कैसे होगा ये डर? आप यहाँ पे स्क्रीन में देखिए, आपको करने होंगे क्या, आपको करने होंगे थ्री स्टेप पूरे। कोई भी math आप सॉल्व करते हैं तो आपको तीन steps फॉलो करने होते हैं। सबसे पहला स्टेप, what is given, क्या दिया हुआ है, what have to find, क्या निकालना है, एंड how will find, कैसे निकालना है, प्लस कॉन्सेप्ट। कॉन्सेप्ट के लिए जो है मैं video बना रहा हूँ, स्टार्ट कर चुका हूँ, तो अभी तक तो दो ही कॉन्सेप्ट हो पाए हैं। तो ऐसे कॉन्सेप्ट मैं जो हूँ वो बहुत कॉन्सेप्ट लाने वाला हूँ आपके लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, math का डर कैसे दूर होगा। तो चलिए इसके लिए हम कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं, क्योंकि ये बिना एग्जाम्पल के आपको ये समझ में नहीं आएगा। Let's start. Screen में आपको क्वेश्चन दिखाई दे रहा है, ध्यान से देखिए। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, हम इसे क्वेश्चन से समझते हैं। ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है A B C. Right angle triangle आपको पता है कि ऐसा ट्रायंगल जिसमें एक एंगल जो होता है वो 90 डिग्री होता है, उसे हम राइट एंगल ट्रायंगल कहते हैं, ठीक है। तो चलिए हम देखते हैं यहाँ पे क्या दिया हुआ, हम रूल्स को फॉलो करते हैं, ध्यान से समझिएगा। Right angle triangle, what is given, इस क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है? इस क्वेश्चन में दिया हुआ है A B equal to three centimetre and B C equal to four centimetre, ठीक है। It is given. Now what have to find, निकालना क्या है हमें। दूसरा स्टेप, पहला स्टेप हो गया, दूसरा स्टेप हमें निकालना है ए सी, ठीक है। अब ये हम निकालेंगे कैसे? ये निकालने के लिए आपको ध्यान रखना होगा इस चीज़ पे। अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तभी आप इसे निकाल सकते हैं, अदरवाइज बिल्कुल नहीं निकाल सकते हैं। तो रटना आपको तो बिल्कुल भी नहीं है। इससे पहले भी मैंने एक मोटिवेशनल video में बता चुका हूँ कि रटना आपको बिल्कुल भी नहीं है, आपको कॉन्सेप्ट क्लियर रखना है। तो सबसे पहले यहाँ पे समझिए कि right angle triangle, right angle triangle यहाँ पे आप देख रहे हैं, ये जो राइट एंगल ट्रायंगल है इसको हम कहते हैं परपेंडिकुलर, इसको पी हम कह सकते हैं, ठीक है। और ये जो है ये आप इसको बी कह सकते हैं, परपेंडिकुलर एंड बेस, और इसे आप हाइपोटेनस कह सकते हैं, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट क्या है? कॉन्सेप्ट ये है कि जो पाइथागोरस थ्योरम होता है, पाइथागोरस थ्योरम, इस पे आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए कि what is Pythagoras theorem. Pythagoras theorem का यूज जो है वो हम लोग राइट एंगल ट्रायंगल में कर सकते हैं, ठीक है। अब इसके बाद हम इसे निकालें कैसे, तो इसको निकालने के लिए आपको ये सोचना होगा कि इसमें हम इसको कैसे निकालें, तो बाय यूजिंग पाइथागोरस थ्योरम हम इसको फाइंड आउट कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं, पाइथागोरस थ्योरम क्या है, तो पाइथागोरस थ्योरम में होता क्या है, पाइथागोरस थ्योरम में होता क्या है, कि ए सी का स्क्वायर, ठीक है, ए सी that means यहाँ पे हम बोल सकते हैं कि जो हाइपोटेनस, ठीक है, हाइपोटेनस का स्क्वायर इक्वल टू पी का स्क्वायर एंड प्लस बी का स्क्वायर। शॉर्ट में लिख रहे हैं, यहाँ पे देखिए एच मतलब हाइपोटेनस हो गया, पी मतलब परपेंडिकुलर हो गया और बी मतलब बेस हो गया। ये पाइथागोरस थ्योरम होता है। तो जो हाइपोटेनस वो क्या है, ए सी है, तो ए सी का स्क्वायर लिख सकते हैं हम। पी परपेंडिकुलर क्या है, परपेंडिकुलर जो है वो है आपका थ्री सेंटीमीटर, तो आप यहाँ पे थ्री सेंटीमीटर या फिर इसे हम ए बी कर सकते हैं, ए बी का स्क्वायर लिख देते हैं, और प्लस बी बेस क्या है, बी सी, तो बी सी का स्क्वायर हम यहाँ पे लिख सकते हैं, ठीक है। ए सी का वैल्यू कितना है, ए सी का वैल्यू हमको पता नहीं है, ये हमको हमें निकालना है, ठीक है, ए सी का स्क्वायर। अब यहाँ पे आप देखिए ए बी, ए बी कितना है, थ्री सेंटीमीटर, ठीक है, और बी सी कितना है, फोर सेंटीमीटर। अब यहाँ पे आप देखिए कि ए सी का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर कितना होता है, नाइन सेंटीमीटर। यहाँ पे भी आपको कॉन्सेप्ट की ज़रूरत होगा, बट नहीं तो आप क्या कीजिएगा, थ्री टू या सिक्स लिख दीजिएगा, ये गलत हो जाएगा। फोर, फोर का स्क्वायर फोर, फोर जा eighteen, sixteen, sorry sixteen centimetre square. Now अब हम क्या करते हैं, ए सी का square this equal to nine plus sixteen कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर का स्क्वायर, ठीक है। अब आप इसको दो तरीके से बना सकते हैं, कैसे बनाइएगा, यहाँ पे आप देखिए ट्वेंटी फाइव है तो आप इसको फाइव सेंटीमीटर का स्क्वायर लिख सकते हैं, ठीक है, फाइव सेंटीमीटर का निक-, निकलेगा। तो यहाँ पे आप देखिए कि क्या है ना, ए सी का वैल्यू, ए सी का वैल्यू कितना आ गया, फाइव सेंटीमीटर, जो ब्रैकेट के अंदर है ए सी, यहाँ पे ब्रैकेट के अंदर फाइव सेंटीमीटर ऐसे निकल गया। आप इसे दूसरे वे से भी निकाल सकते हैं, अगर ए सी निकालना है तो आप जब स्क्वायर बराबर के उधर जाता है तो वो रूट बन जाता है, तो अंडर रूट। अगर आपको रूट नहीं आता है तो आप इस मेथड से बनाएं, अगर आपको स्क्वायर रूट निकालना आता है तो ऐसे करके भी बना सकते हैं। तो ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर रूट होता है फाइव, ठीक है, फाइव सेंटीमीटर। तो ए सी ऐसे भी निकाल सकते हैं हम। तो कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होना चाहिए, without concept you can not solve any questions, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कॉन्सेप्ट का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर आपको पाइथागोरस थ्योरम ही नहीं पता होगा तो आप कैसे बनाइएगा। तो इस तरह से हमने देखा यहाँ पे तीन चीज़, व्हाट इज़ गिवन क्या दिया हुआ है, and what have to find, और how will find. How will find में आपको थोड़ा सोचना होगा कि इसको कैसे बनाएंगे। अगर आप ये सोच लेते हैं, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है, तो बहुत ही आसानी से आप जो है इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। चलिए एक और क्वेश्चन के साथ हम चलिए मेरे थ्री स्टेप को समझने के लिए हम यहाँ पे देखते हैं दूसरा क्वेश्चन। दूसरे क्वेश्चन से इसे प्रूव करते हैं कि ये जो थ्री steps है ये वाकई में काम करता है या नहीं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे देख रहे हैं क्वेश्चन क्या है, a football is bought for rupees one hundred twenty and sold at rupees eighty four.
What is loss और गेन परसेंट, हमें ये निकालना है। तो सबसे पहले आप यहाँ पे ध्यान रखिए मैंने क्या कहा, what is given. अब यहाँ पे समझिए कि क्या दिया हुआ है। तो बॉट that means खरीदा गया, ठीक है, कि 120 में कोई चीज़ खरीदा गया तो खरीदा गया तो उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं CP, that means cost price. Cost price is 120, ठीक है। एंड सोल्ड, सोल्ड मतलब बेचा गया तो उसे हम कहते हैं एसपी, सेलिंग प्राइस, ठीक है। सेलिंग प्राइस क्या हो गया, ये हो गया आपका 84 रुपीज़, ठीक है, ये, ये दिया हुआ है, ठीक है। अब दूसरा, दूसरा क्या है, व्हाट हैव टू फाइंड, क्या निकालना है हमें, तो हमें निकालना है लॉस, ठीक है, और गेन परसेंट। लॉस या फिर गेन, या तो हो सकता है इसमें लॉस हो या फिर गेन हो, ये हमें निकालना है, ये दूसरा, ठीक है। How will find, ठीक है। अब ये निकाले कैसे, तो आपको पता है कि लॉस या गेन हो ये हम जानते कैसे हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आप यहाँ पे ध्यान से समझिए कि लॉस कब होगा और गेन कब होगा। गेन मीन्स फ़ायदा, लॉस मीन्स नुकसान, ठीक है। तो आप यहाँ पे ध्यान से समझिए कि ये जो एटी वन ट्वेंटी है, वन ट्वेंटी में हम खरीदे, ठीक है, और एटी, एटी फोर जो है उसमें हम बेच दिए, ठीक है। तो खरीद रहे हम ज़्यादा पैसे में और बेच रहे हम कम में, that means हमको यहाँ पे क्या होगा, लॉस होगा, ठीक है। तो यहाँ पे लॉस हो रहा है, कॉमन सेंस है, यहाँ पे आप लगा सकते हैं लॉस। लॉस कितना हो रहा है, तो आप यहाँ पे क्या कीजिएगा, 120 में 84 माइनस कर दीजिए, कितना का लॉस होगा ये आपको पता चल जाएगा। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि 36 रुपये का लॉस हो गया, ठीक है। अब इसको बनाइए कैसे, बनाने के लिए आपको कॉन्सेप्ट चाहिए कि लॉस परसेंट निकालते हैं हम। लॉस परसेंट, लॉस परसेंट का फॉर्मूला क्या होता है, loss by C P into hundred, ठीक है। ये होता है लॉस जो होता है, ये लॉस कितना आ गया 36 एंड सी पी कितना है 120 और फिर ये 100%, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए जीरो जीरो काट देते हैं, है ना, और ये ट्वेल्व थ्री जा, अब थ्री टेन जा कितना हो गया 30%। बहुत ही सिंपली आप तीन स्टेप का फॉलो, तीन स्टेप फॉलो करके आप कोई भी क्वेश्चन को जो है बहुत ही आसानी से बना सकते हैं, आपका आंसर बिल्कुल भी सही आएगा। तो मैंने इस एक दो क्वेश्चन से जो है आपको ये प्रूव करके दिखा दिया कि ये तीन स्टेप वाकई में काम करते हैं। अगर आपको ये video अच्छा लगा, लगता है कि नहीं आप ये तीन स्टेप फॉलो करना चाहिए, तो अपने दोस्तों को जरूर शेयर करें। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इस तरह से नए नए ट्रिक्स, नए नए कॉन्सेप्ट जो है मैं आपके लिए लाता रहूँगा। Thank you, thank you for watching my video.